शिसोधिया और विसाल डड़लाली जी का। मैं बिना समय कमाये हुए माइक मनीश शिसोधिया जी के हाथ में दूँगा और वह आपसे बातशित करेंगे। भारत मता की लग निरा, लग निरा की भारत मता के बेटे बेटेंगे बेटे हुए हैं। बारत माता की जो जो लोग दुकानों में अंदर बैठे हैं और उन में से किसी को लगता है कि हम केजरिवाल जी के वोटर नहीं है बारत माता के वेटे तो वो भी है ज़रा एक बार बता दें दुकानों से भी कहीं कोई बैठा है तो बारत माता की यह हुई ना बात मैं सबसे पहले तो पटपडगंज विधान सवाग शेत्र में देश और दुनिया के सबसे मशूर गायक हमारे मेत बाई विशाल डेडलानी जी का बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ एक बार बताए मयूर बिहार की तालियों से हम इनका स्वागत करें मयूर बिहार पिछले पांस साल में बहुत बड़े-बड़े स्टार्स यहाँ पर पहुचे हैं और ये आपके वोट की ताकस से हुआ है और आज एक बड़े स्टार आपका वोट मांगने के लिए भी आये है हैं साथियो मैं है बहुत बंबी बात ना करते हुह कि काफी देर से आप लोग बैठे है गाँ और विचाल भाई को अभी तीसरी दिन में चौति आभी चौति है आज की ये सभा पाँची में में भी जाना है तो मैं बहुत लंबी बात ना करते हुए आपके बीच आया हूँ पांस साल से पांस साल से आपके बीच हमले और मंत्री के रूप में काम कर रहा हूं कहीं भी जाता हूं हर जगे से सुनने को मिलता है काम बहुत हुए केजरिवाल जी ने काम बहुत किये गलत क काम पे वोट पड़ेगा काम पे पड़ेगा पटपडगंज का वोट कहां पड़ेगा एक आदमी अब काम पे वोट पड़ गया तो मुझे वोट मांगने की जरूत नहीं है लेकिन चार दिन पांच दिन दिल्ली का एक-एक व्यक्ति एक-एक वोटर एक-एक समझदार वोटर जिम्मेदारी लेके यह जिम्मेदारी निभाएगा कि हमें केजरिवाल जी को दोबारा मुख्यमंत्री बनाना है काम करने वाले सीम को दोबारा लेके आना है को Iした Fine education पर काम करने वाले है tough apply काम करने वाले बिजली सस्थी करने वाले पानी पर काम करने वाले सी और मिनिस्ट्रे अर्विंद के जरिवाल को दो बारा चीफ मिनिस्ट्रे neighborhood की निए बनाना bet DF क्योंकि आज सब लोग कह रहें सरकारी स्कूल अच्छे हो गए अगले पांस साल इन सरकारी स्कूलों को और उच्छा बनाना है ना वो तो केजरिवाल जी करवा सकते हैं यह जब महला क्लिनिक खुलें यह बंद हो सकते हैं इनमें दवाई डॉक्टर टेस्ट का काम पांस साल कराना ना कराना यह तो केजरिवाल जी करा सकते हैं बिजली के बिल जीरो हो गए अगले पास साल बिजली के बिल जीरो रखने है कि नहीं रखने है बीजेपी वाले कारकरताओं को भी बिजली के बिल जीरो चाहिए कि नहीं चाहिए अगर बीजेपी के कारकरताओं को भी अपने घर में बिजली के बिल जीरो चाहिए जंडा और अगर बीजेपी वालों के बच्चे किसी सरकारी स्कूल में पढ़ते हैं और अपने बच्चे का भविश्य शांदार बनाना चाहते हो उसको वेज्ञानिक इंजीनियर डॉक्टर कोई बड़ा अद्वी बनाना चाहते हो तो वोट जाड़ू पर देने से ही आपका बच्चे का भविश्य सुद्रेगा बीजेपी वालों कमल पर बटन दवाने से तो उसके हाथ में तमंचाई निकलेगा आज केजरीवाल जी बच्चे के हाथ में मुझा सीना चोड़ा हो जाता है मैं जाता हूं किसी सरकारी स्कूल में एक रिक्षे वाले का बेटा एक दुकान में काम करने वाले किसी भाई का बेटा हमारे याज जवार महले में रहने वाले किसी आटो जॉल आटो वाले का बेटा उसकी लड़की हमारे स्कूल में वाइट चोंगा पहन के माइक्रोस्कोप में जाक के रिसर्च कर रही होती है सेल की आई आई टी में तो हर साल बच्चे जाते हैं लेकिन जब यह पता चलता है कि मयूर विहार के अपार्टमेंट में सीडियों के नीचे कपड़े प्रेस करने वाले का बेटा आई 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 टी मुंबई चला गया ताब फक्र होता है इस बात पे तब केजरिवाल जी पे फक्र होता है आज वापस पास साल बात केजरिवाल जी वोट मांगने के लिए और केजरिवाल जी को दोबारा मुख्यमंत्री बनाने के लिए मैं आपके बीच में हूँ आपका वोट वापस केजरिवाल जी के लिए जाड़ू पे मांगने आया हूँ और कहना चाहता हूँ बीजेपी वाले भी कहीं सुन रहे होंगे दो-चार कि भाईया बच्चे अगर सरकारी स्कूल में पढ़ते हैं तो उनका भविष्य भी केजरिवाल जी ठीक करेंगे सबसे पहली डखेती बच्चे की फीज के रूप में अपनी जेप पर पढ़ती है कि बिजली के बिल बढ़ जाते हैं अपनी जेप पर पढ़ती है ऐसे व्यक्ति के लिए वोट देना बनता है की नहीं बनता, वोट मांगना बनता है की नहीं बनता, तो आज सब अगले साथ दिन, मैं जानता हूं बहुत सारे कारिकरतां खड़े हैं, बहुत महनत करके। खड़े हुए हैं इस सभा सभा को सफल बनाने के लिए सब ने बहुत मेहनत किये हैं वोट जाडू को पड़ेगा लेकिन साथ दिन साथ दिन खूम मेहनत करनी हैं एक एक व्यक्ती को अपने अड़ोस परोस में समझाना है कि भाईया बच्चों का भविश्य परिवार का बिजली का बिल परिवार का बजट केवल और केवल अगले पांच साल ठीक चलाना है तो केवल और केवल जाडू का बटन दवा पूछना चाहता हूं आपसे दो दिन से दुखी हूं मैं थोड़ा सा किसी चीज को लेकर दो दिन पहले मैंने सुना यह बीजेपी वाले कुछ-कुछ कहते रहते हैं यहां हमें गाली औली देते रहते हमको बुरा नहीं लगता लेकिन उन्होंने एक बहुत घटिया बात कही है जिससे मैं दुखी हूं आप बताना कि आपको दुख पहुचा कि नहीं पहुचा एक लड़का आई आई टी में जाता है आई आई टी पास करके इंकम टेक्स का कमिशनर बनता है इंकम टेक्स के कमिशनर की नौकरी छोड़के वो राजनीती में समा सेवा में आता है राजनीती में आता है दिल्ली का मुख्यमंतरी बनता है पास साल मेहनत करके दिल्ली के 44 लाख बच्चों के फ्यूचर बनाने के लिए दिन रात एक करता है दिल्ली के गरीब से गरीबाद भी के घर में बिजली की बत्ती जल सके उसकी चितनी तंखा जितनी आमदनी हैं, उस आमदनी में वो अपने बच्चों को टीवी देखने के लिए मना ना करें कि वही बिजली का बिल जादे आ जाएगा, पंखा का बिल जादे आ जाएगा, हीटर का बिल जादे आ जाएगा, वो अपने बच्चों को मना ना करें, इसलिए दो सो यूनिट तक बिजली फ्री देता है और बाकी सब लोगों के लिए नौईडा और गाजेवास से लेके तमाम देश के राज्यों से आधे दाम पे बिजली उपलब कराता है इमानदारी से उपलब कराता है वो आदमी वो AITN वो इंकम टेक्स का कमिशनर वो दिल्ली का दिल्ली के हर अमीर गरीब के लिए कुछ ना कुछ करना चाहता है आज दिल्ली में 24 गंटे बिजली आ रही है तो केजरिवाल की वजह से आ रही है क्योंकि एक AITN को इंजीनिर बना दिया था चीफ मिनिस्टर बना दिया था आप लोगों ने उस आदमी को आज बीजेपी क का अरविंद केजरिवाल आतंकवादी है आज दिल्ली के लोग बैठे उएं उएं मुझे दिल पर हाथ रख रख के बताईये क्या अरविंद केजरिवाल आतंकवादी क्या अर्विंद केजरिवाल को आतंकवादी कहा जाना चाहिए जिसने आयाइटी के पढ़ाई करी इंकम टेक्स की कमिशनरी छोड़ दी जिसकी वज़े से बिजली आज दिल्ली के लोगों के बच्चे सामदार पढ़ रहे हैं जिसकी वज़े से आज पूरी दिल्ली में क्या है से वक्ति को आतंकवादी कहा जा सकता है कि आज मैं आप से यही बात पूछना है हूं आज अगले साथ दिन अर्विंद केजरिवाल जी ने कहा है कि हम साथ हम अगले 5 साल अच्छी 24 घंटे बिजली की गारंटी देते हैं उसके लिए वोट मांगो हम अच्छी लेकिन मैं चाहता हूं जो जो लोग यह मानते हैं कि अर्विंद केजरिवाल को आतंकवादी नहीं कहा जाना चाहिए था अर्विंद केजरिवाल को आतंकवादी कहना हम सब कार्यकरताओं का हम सब दिल्ली के लोगों का हम सब दिल्ली के टीचर्स का और बच्चों का अपम यह लोग अरविंद केजरिवाल को अतंकवादी कहते हैं दिल्ली का एक एक अध्वी अरविंद केजरिवाल को अपना बेटा अपना भाई कहके वोट दबाएगा और इसके प्रोटेस्ट में आज पूरी दिल्ली में हम सब लोगों ने मिलके जो जो लोग अरविंद रिबन बांदे हुए हैं यहां विशाल भाई है यहां ने तो पूरा जैकेटी काला पेन रखा है इसके प्रोटेस्ट में आज इसके प्रोटेस्ट में हम सब लोग अगले साथ दिन ये काला रिबन बांद के चुनाव लड़ेंगे ताकि दिल्ली के एक एक वोटर को याद द शिक्षा के लिए तो पढ़ेगा ही बच्चों की लेकिन अर्विंद केज्रिवाल जी को आतंकवादी कहने के खिलाफ भी पढ़ेगा अर्विंद केज्रिवाल जी को आतंकवादी का अरोप लगाने के खिलाफ भी पढ़ेगा विशाल भाई यहां पे हैं मैं इनके हाथ मे आज से काली पठ्टी बांध रहो काली पठ्टी बांध के रखेंगे हम सब यहां पर काली पठ्टी बांध के चुनाब लड़ेंगे कि देश के लोकतंत्र में जनता के लिए काम करने वाले आदमी गए बीजेपी वाले आतंकवादी कहते हैं, सोचके देखिए, जिस माबापने अपने बच्चे को IIT कराया, कमिशनर बनाया, उसने कहा नहीं मैं राजनीती में जाऊंगा, मुझे लोगों की सेवा करनी है, क्या बीत रही होगी उस मापे जिसके बेटे को आतंकवादी कहा जा रह है, क्या बीत रही होगी उस पिता पे, जिसके बेटे को आतंकवादी कहा जा रहा है, जिसकी बेटी खुद IIT पास करके, एक कमप्री में काम कर रही है, हम सब नौजवानों यहां से, कितने सारे नौजवानों जैसे सपने थे उसके, उस लड़की के पिता को आतंकवादी क कहा जा रहे है, उनका बेटा जो खुद IIT में पढ़ रहा है जाके, मिशाल बनके खड़ा हुआ है, कि पॉलिटीशन के बच्चे जरूरी नहीं, गुंडे और वैसे बने, पॉलिटीशन के बच्चे जाके अच्छे लिखके पढ़के भी जा सकते हैं, IIT में भी जा सकते है वो मिशाल बन रहा है, और उसके पिता को आतंकवादी कहा जा रहा है, तो आज उसके प्रोटेस्ट में हम सब लोग इस मंच से अलान करते हैं, कि लोक्तंत के इस महापर्व में हम BJP की इस काली करतूत के किलाब, इस काली बयान बाजी के किलाब, हम अपनी काली पट्टी ब बीच मने रहूंगा, बस बाकी मेरा इलतजा तो यही है, कि आठ तारिक को पहले अपना बटन ध्याडू पर दवा देना, और उसके बाद महले पलाउस में सब से दवा देना, भारत मता की काम बोलता है भाई काम बोलता है, पीछे से भी आवा जाना चाहिए काम बोलता है भाई काम बोलता है काम बोलता है अच्छे होंगे पांच साल अच्छे होंगे पांच साल अच्छे होंगे पांच साल आप सब लोगों को भी काले रिबन दिये जादे हैं जो जो लोग इस प्रोटेस्ट में बाहां सामिल होना चाहते हैं वो अपने अपने हाथ में यहां से काले रिबन हमारे वॉलुंटेस देंगे उनसे ले लिजेगा थेंक्यू